नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता होगा, आज SSC ने MTS 2024 का, यानी कि सीबीआईसी और सीबीएन में हवलदार और mts वाली जो पोस्ट होती है उसके लिए जो एग्जाम कंडक्ट करवाना है उसकी डेट आउट कर दी है। डेट कुछ रखी है उन्होंने 30 सितंबर से लेके 14 नवंबर के बीच में होना है। आप कुछ लोग परेशान हैं कि भैया अभी तो cgl शुरू हुआ था, नाइन्थ से cgl था 26 तक, और उसके तुरंत बाद इन्होंने mts शुरू कर दिया, तो क्या करें, नहीं होना चाहिए, हम कब आराम करें। तो एक चीज़ जानो कि बेरोजगारी जो होती है ना, अनएम्प्लॉयमेंट, जो अभी आप हो, जब आप हो क्या अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड से एम्प्लॉयड बनने का सफ़र जो होता है ना, इसमें जो बीच में आप रेस्ट वाला फेज ढूंढते हो या नहीं होता, ठीक है। तो रेस्ट ढूंढ रहे हो तो आप रेस्ट करो, या तो ये यहाँ से यहाँ ना पहुंचो या तो आप रेस्ट कर लो, ठीक है। तो आपको एग्जाम देना पड़ेगा। और आपको क्या लगता है आपकी ज्वाइनिंग 10 साल बाद हो, तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा करा SSC ने कि exam date सही समय पे दे दिए, जल्दी से एग्जाम निपटे, आप आगे भी डिसाइड कर पाओ, दो अटेम्प्ट जल्दी से दे पाओ। ये चाहते हो कि 40 साल में दो अटेम्प्ट दे पाओ, तो SSC सुधर रही है तो कृपया करके सपोर्ट करें, ऐसे नहीं कि कुछ भी मुंह उठा के बोल दे रहे हैं। अब केवल मैं नोटिफिकेशन करवाने तो आऊँगा नहीं, आपको सभी को पता होगा। तो मैंने उठा लिया एक mts का random paper, literally I don't know कि अभी मैं पढ़ूंगा आपके सामने कि कौन सी डेट का। मैंने क्लिक करा, आंसर की जो खुल के वही प्रिंट मारती है, प्रिंट इसमें है, वन नोट में आ गया। ये है 6 सितंबर का पेपर है, 9 से 11 के बीच में 2023 वाला जो एग्जाम हुआ था उसके प्री का पेपर है, ठीक है। आप लोग घबरा गए होंगे ये क्या करने के लिए लेके आए आप, तो ये फिर से पढ़ाएगा। बिल्कुल पढ़ाने इससे ज़्यादा जरूरी है कि आपको पढ़ना क्या है इन दिनों में वो बताना, और उसके साथ साथ किस लेवल के प्रश्न आएंगे उस लेवल से ऊपर एक भी आपका टीचर करवा रहा है तो वो नहीं करना है, आपको कैस किस लेवल का करना है वो जानना है, क्या पढ़ना है वो जरूरी है। तो ये कह सकते हो स्ट्रेटजी वीडियो है, लेकिन सबसे ज़्यादा होगा एनालिसिस वीडियो। स्ट्रेटजी से कहीं ज़्यादा मैं विश्वास करता हूँ एनालिसिस पे, यानी आपको एनालाइज कर दूँ पेपर। अच्छा, कुछ लोग कहेंगे कि अंग्रेजी में नहीं है तो ये सोल्यूशन वीडियो नहीं है कि अंग्रेज, सॉरी, कुछ लोग कहेंगे हिंदी में नहीं है तो ये सोल्यूशन वीडियो <laughs> नहीं है कि हिंदी अंग्रेजी दोनों में रहेगा, ये बेसिकली एनालिसिस है और किस लेवल के प्रश्न आएंगे ये बताने के लिए, ठीक है। और थोड़ा सा नोटिफिकेशन पे भी जिक्र कर। तो अगर मान लो थर्टीथ से हो रहा है आपका, थर्टीथ सितंबर से, तो आपका पूरा सितंबर पड़ा है और अभी अगस्त का आधा पड़ा है, यानी कि 45 दिन प्लस का आपके पास टाइम। तो cgl हो जाएगा, फ्लो फ्लो में mts भी दे लेना अच्छे से। और आपको पता है mts में फॉर्म कितने हाई लेवल पे पड़े हैं, तो कंपटीशन इधर ज़्यादा होता है और मेरे हिसाब से cgl से ज़्यादा टफ एग्जाम ये होता है, तो इसको ऐसे हल्के में नहीं ले सकते। हालांकि क्वालिफिकेशन ये टेंथ लेवल रखते हैं, बट एग्जाम तो तगड़ा होता है भाई, ठीक है। I know many जो ये एग्जाम नहीं निकाल पाए वो cgl में अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट हुए हैं। देखो मैथमेटिक्स में देखो चार चीज़ें पूछी जाती है, आप सभी को पता होगा कि मैथमेटिक्स, इंग्लिश, जीके और रीजनिंग पूछी जाती है। अगर मैथमेटिक्स की बात करें तो किस लेवल के प्रश्न आते हैं, देखो प्रश्न मैं दिखाता चल रहा हूँ और उसको कैसे करना होता है ये भी थोड़ा थोड़ा मैथमेटिक्स, चूंकि मैं टीचर हूँ, मैथमेटिक्स का या गाइड हूँ, आपका बड़ा भाई हूँ, तो इस वजह से मैथमेटिक्स बताता रहता हूँ। आपको लेंथ ऑफ लॉन्गेस्ट पोल पूछी गई जो प्लेस की जा सकती है इनसाइड इंडोर स्टेडियम में, जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी गई। इंडोर स्टेडियम में लंबाई चौड़ाई ऊंचाई किसकी होती है, घनाभ की। घनाभ में सबसे बड़ा पोल कैसे रखा जा सकता है, आपको पता है सबसे बड़ी भुजा घनाभ के लिए क्या होती है, उसका विकर्ण, ये तो होता है। एक मिनट यार, ये विकर्ण ही तो होता है, यानी कि ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो, तो विकर्ण इसका क्या होगा, सबसे बड़ी भुजा कौन से होगी, इस कोने से, यानी कि आगे वाले एक कोने से पीछे वाले एक कोने को मिलाने पे, जो कि क्या होता है, डायगोनल होता है। डायगोनल का फॉर्मूला सबको पता हो कि under root L square plus B square plus H square होता है, लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर प्लस ऊंचाई स्क्वायर। चौबीस अट्ठारह और सोलह, आप कुछ लोग इसको कंफ्यूज हो जाएंगे कि चौबीस सोलह और अट्ठारह का स्क्वायर करके मैं कैसे सॉल्व करूंगा, तो धस ना जाया करो। कई बार क्या होता है ना कि आप इसमें कॉमन भी ले सकते हो, तो दो का स्क्वायर कॉमन ले लो, यानी दो बाहर हो जाएगा। अब बचेगा कितना, बारह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर। अब आपके दिमाग में फिर भी खुराफा आता है कि भैया अब तो क्या करें, अब तो जिंदगी नष्ट हो गई, तो इसमें चार का स्क्वायर कॉमन ले लो, तो ये नौ का स्क्वायर है, सॉरी ये नौ का स्क्वायर है, तो आप क्या काम करो। अब कुछ लोगों के दिमाग में और खुराफा आता है कि भैया अब हम क्या करें, अब तो जिंदगी बर्बाद हो गई। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस सबको पता है, नौ का स्क्वायर इक्यासी पता है, दोनों जोड़ोगे दो सौ पच्चीस हो जाएगा, यानी कि ये बारह का स्क्वायर नौ का स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर बन गया, और पंद्रह का स्क्वायर आठ का स्क्वायर सत्रह का स्क्वायर बनेगा, यानी ये सत्रह का स्क्वायर लिखा, सत्रह का स्क्वायर से सत्रह बारह जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस, बस काम खत्म हो गया। तो यहाँ पे ऐसे कौन सा आपको थ्री डी पढ़ने जाएंगे तो क्या पढ़ेंगे आप, घनाभ के लिए लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अगर पता हो तो वॉल्यूम क्या होता है ये पढ़ लेंगे। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है L B H. Total surface area पढ़ लेंगे, यानी कि कुल पृष्ठ क्षेत्रफल तो होता है two times of L B plus B H plus H L. और ये दांत चियार के बस देखना नहीं है, लिखते रहना अगर नहीं पता है तो, ठीक है। और कर्व्ड सरफेस एरिया इसका तो होगा नहीं क्योंकि ये सब प्लेन होता है। अगर इससे पूछा जाए दीवारों को मतलब केवल दीवारों का क्षेत्रफल, छत और फर्श छोड़ दिया जाए तो एल बी छोड़ देना, यानी two times of B H plus H L, यानी कि अगर आपसे केवल चारों दीवारों का क्षेत्रफल पूछे तो two times of B H plus H L. और इसी को कई बार क्या काम करते हैं हम, एच कॉमन ले लेते हैं तो two times of L plus B into H हो जाता है। ये किसका है, चारों दीवारों का। ऑल फोर वॉल्स का एरिया क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, और डायगोनल का है ये मैंने बता ही दिया। तो ये चीजें लिख लेना, ठीक है, ऐसे प्रश्न आते हैं। अब फोर्थ प्रोपोर्शन का प्रश्न आ गया। फोर्थ प्रोपोर्शन से आपके दिमाग में आना चाहिए थर्ड प्रोपोर्शन क्या होता है, मीन प्रोपोर्शन क्या होता है, और उसके बाद फोर्थ प्रोपोर्शन क्या होता है। ये फॉर्मूले लिख लेना, ये सब चीजें पढ़नी है। प्रोपोर्शन पढ़ने जाएंगे तो fourth proportion, mean proportion, third proportion. देखो ए और बी का अगर मीन प्रोपोर्शन की बात करें तो क्या होता है, रूट का ए गुणे बी, यानी ए और बी के मध्य में है, यानी ए में जितने, मान लो ए में एक्स से गुणा करने पे ये आता है तो उसमें एक्स से गुणा करने पे बी आए तो रूट ए बी हो जाएगा, ठीक है। अगर फोर्थ प्रोपोर्शन की बात करें तो उसके लिए तीन चीजें दी होनी चाहिए, यानी ए बी सी का थर्ड फोर्थ प्रोपोर्शन क्या होगा, तो अगर ए बी सी का फोर्थ प्रोपोर्शन की बात करें तो फोर्थ प्रोपोर्शन क्या हो जाए, फोर्थ प्रोपोर्शन नहीं फोर्थ प्रोपोर्शन यानी चतुर्थ समानुपाती पूछ रहे हैं, तो मध्यानुपाती, थर्ड समानुपाती और फोर्थ समानुपाती की वैल्यू डी अगर यहाँ पे हो तो डी बराबर क्या हो जाएगा, पीछे वाले दोनों का गुणनफल बटे, यानी कि fourth proportion A B C का क्या होता है, बी गुणे सी बटे, ये भी लिख लेना। और थर्ड प्रोपोर्शन क्या होता है, अगर मान लो ए और बी का थर्ड प्रोपोर्शन पूछा जाए, यानी if you are here to answer third proportion of A and B, तो पीछे वाले का स्क्वायर यानी कि बी का स्क्वायर और बटे का ए। तो ये तीनों फॉर्मूले आपके दिमाग में होने चाहिए। मीन प्रोपोर्शन क्या होता है, फोर्थ प्रोपोर्शन क्या होता है और थर्ड प्रोपोर्शन क्या होता है। फॉर्मूले आ गए। अब दांत नहीं फिर से दिखाना है आपको, सीधे सीधे इसका फोर्थ प्रोपोर्शन बताना है। फोर्थ प्रोपोर्शन के लिए क्या करोगे, पीछे वाले दोनों का गुणनफल बटे पहला वाला, यानी कि चार दशमलव आठ गुणे आठ बटे एक दशमलव पांच, काम खत्म हो गया। आपने कहा नहीं अभी कहाँ खत्म हुआ, मैं कहा फिर क्या करोगे, आपने कहा यहाँ जीरो लगाऊंगा, पांच से काटूंगा सोलह, पांच से काटूंगा तीन, तीन से ये कट जाएगा वन पॉइंट सिक्स, सोलह गुणे सोलह दो सौ छप्पन के एक अंक बाद दशमलव। समझ आया? तो यहाँ पे कौन कौन से फॉर्मूले यानी प्रोपोर्शन पढ़ने जाएंगे तो आपको सबसे पहले पढ़ना है रेशियो क्या होता है, रेशियो के बाद प्रोपोर्शन क्या होता है। A ratio B is in proportion to C ratio D का मतलब होता है कि ए बटे बी बराबर सी बटे डी, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना, यानी ए डी बराबर बी सी हो जाएगा। तो फोर्थ प्रोपोर्शन निकालने वाला जो फॉर्मूला आता है वो यहीं से आता है, ठीक है। मीन प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है, ए बी, जैसे दो का और चार का मीन प्रोपोर्शन या दो और आठ का पूछा जाए तो मैंने क्या बताया कि दो में किसी संख्या से गुणा किया गया, फिर एक संख्या आई और उसमें उसी संख्या से मान लो दो में दो से गुणा किया जाए चार है, चार में फिर से दो से गुणा करोगे तो थर्ड प्रोपोर्शन है, यानी कि जो मीन प्रोपोर्शन होगा वो टू इंटू एक्स लिख सकते हैं, और यानी कि मीन प्रोपोर्शन अगर है तो उसको टू इंटू एक्स लिख सकते हैं और आठ के बटे में एक्स लिख सकते हैं। तो अगर मीन प्रोपोर्शन निकालना हो तो आप कहेंगे मीन प्रोपोर्शन ये भी है, मीन प्रोपोर्शन ये भी है, तो दोनों का गुणा करोगे तो एक्स एक्स कट जाएगा, यानी कि मीन प्रोपोर्शन का स्क्वायर बराबर दो गुणे आठ, यानी कि मीन प्रोपोर्शन बराबर रूट का सोलह। तो यही तो फॉर्मूला बन रहा है रूट ए बी। समझ में आया क्या पढ़ना है मैथमेटिक्स में? अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। एवरेज, एवरेज से भी आपके प्रश्न आते हैं। कहा गया बीस स्टूडेंट थे, उसका एवरेज तीस पॉइंट पांच था, छह नए स्टूडेंट आ गए तो एवरेज दो किलो से बढ़ गया, तो आपको बताना है छह नए स्टूडेंट का एवरेज क्या होगा। अब जब एवरेज पढ़ने जाते हो, एवरेज बराबर क्या होता है, कुल योग बटे कुल संख्या। अब आप कुल योग कैसे निकालोगे मेरे भाई? कुल योग का मतलब ये होता है कि छह नए स्टूडेंट के आने के कारण एवरेज कितना बढ़ा, दो का। कितना बढ़ा, दो का। एक बात बताओ, छह लोग आए, कितने लोगों का एवरेज दो सौ दो से बढ़ाया? यानी वो छह लोग अपना तो बढ़ाते ही बढ़ाते हैं, साथ में छब्बीस और लोगों का, बीस और लोगों का बढ़ाते हैं, यानी उन्होंने टोटल कितने लोगों का बढ़ाया, छब्बीस लोगों का। यानी वो एवरेज तो लेके आ ही रहे थे और छब्बीस लोगों के लिए दो दो किलोग्राम और लेके आ रहे थे, यानी कि बावन किलोग्राम लेके आ रहे थे। ये छह लोग मिलके, यानी ये वाले जो नए लोग छह आए हैं, ये बावन किलोग्राम एक्स्ट्रा लेके आ रहे थे। यानी एक व्यक्ति कितना लेके आ रहा था, बावन बटे छह, एवरेज से ज्यादा, यानी बावन बटे छह तो छब्बीस बटे तीन हो जाएगा। छब्बीस बटे तीन का मतलब कितना होगा, तीन अठे चौबीस और तीन दशमलव तीन, तीन अठे चौबीस हो गया, और दो बीस, तीन सत्ते इक्कीस, यानी आठ दशमलव सात किलोग्राम एक जने औसत से ज्यादा लेके आ रहे थे। तो तीस पॉइंट पांच औसत था, उससे आठ पॉइंट सात ज्यादा लेके आ रहे थे, यानी कि उनका औसत कितना था, एक जने कितना ज्यादा लेके आ रहे थे, आठ पॉइंट सात, किससे, औसत से, यानी वो कितना टोटल लेके आ रहे थे, उनतालीस पॉइंट, एक जने जितना लेके आ रहे थे वही औसत होता है। तो औसत पढ़ना तो ऐसे पढ़ लेना। टाइम एंड वर्क का प्रश्न जब आएगा तो उसमें घबराना नहीं होता। टाइम एंड वर्क का बहुत बेसिक सा प्रश्न आता है, मैंने सब कुछ करवा रखा है star batch, star batch two point में जाके देख लेना। देखो अगर आपने नहीं देखा या देखा है तो फिर देख लो। अब जैसे पहला प्रश्न आ गया टाइम एंड वर्क का कि सुरजीत कोई कार्य आठ दिन में कर सकता है, मंजीत छह दिन में कर सकता है। सुरजीत और मंजीत कहते हैं अल्टरनेट दिन पे काम करूंगा, सुरजीत स्टार्ट करता है तो कितने दिन में काम खत्म होगा, तो आप तुरंत लिखो सुरजीत और एमजी मंजीत। लेकिन अब कितना भी आपका प्यारा दोस्त हो सुरजीत, तो इसका मतलब ये नहीं है मेरा भाई कि तुरंत लिख दो S U R J double E T, ना ना ना, आपको एस लिखना है। एस आठ दिन में करता है, मंजीत छह दिन में। अब ये आप कहोगे आठ और छह लिख दिया मगर नहीं लिखना था, आठ और छह भी नहीं लिखना, आठ और छह तो प्रश्न में दिया ही है, तो आठ और छह का एलसीएम ले लो सीधे चौबीस, इसी को मान लेते हैं टोटल वर्क, यानी चौबीस यूनिट टोटल वर्क, आठ दिन में चौबीस यानी एक दिन में तीन यूनिट करेंगे, और भाई साहब छह दिन में चौबीस करते थे यानी एक दिन में चार। अब ये अल्टरनेट डे पे करते हैं लेकिन स्टार्ट सुरजीत करता है। अल्टरनेट डे पे करने का मतलब पहले दिन सुरजीत गए, दूसरा दिन आ गए मंजीत, तो पहले दिन तीन तीन यूनिट इन्होंने किया, दूसरे दिन ये चार यूनिट करके आएंगे, यानी दो दिन में कितना यूनिट हो जाएगा, सात यूनिट। हमें पहुंचना कितने यूनिट तक, चौबीस, तो सात तीन इक्कीस, तीन ही बार ले जाओ, यानी छह दिन में इक्कीस यूनिट हो गया। तो सातवें दिन जो स्टार्ट करता है वो विषम संख्या वाले दिन जाता है, यानी फर्स्ट थर्ड फिफ्थ सेवंथ दिन कौन जाएगा, जो स्टार्ट करेगा सुरजीत स्टार्ट करता है, तो सातवें दिन कौन जाएगा, सुरजीत। सुरजीत एक दिन में कितना करता है, तीन यूनिट, इक्कीस यूनिट हो चुका है, तीन यूनिट और कर देगा, चौबीस यूनिट हो गया। कितने दिन में, सात दिन में, यही पूछा गया था। अब इसमें क्या था, अल्टरनेट का कॉन्सेप्ट पढ़ के अरे भैया अल्टरनेट का आ रहा है, क्या करें, कुछ ना करो। ये बॉटल मैंने स्पोर्ट्स में जीती थी, स्पोर्ट्स बहुत मतलब पैर कितना तेज चलता है, एक मशीन पे कूदना था और मेरे बगल में एक धप्पू से थे बहुत तगड़े वजन वाले, उन्होंने सोचा अभी खट खट करके मशीन पे सत्तर बार मार दूंगा पैर, एक सेकंड में दो बार तो मैं पैर पटक ही देता हूँ, जैसे प्रश्नों को पटकता हूँ, तो मैं जीत गया। अब देखो अगला प्रश्न आया परसेंटेज से, बहुत बेसिक से प्रश्न आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है cgl में अलग आता है इसमें अलग आता है। जो लोग ये मान के बैठे हैं देना mts अटेम्प्ट करना, पता चल जाएगा क्या एग्जाम होता है। बीस परसेंट डेली इनकम का खर्चा करता है, एक्सपेंडिचर इतना, बीस परसेंट खर्चा कर दिया तो बचा कितना, अस्सी परसेंट। अस्सी परसेंट जो है, अस्सी परसेंट जो है वो, अच्छा सॉरी, आपको दिया कि बीस परसेंट खर्चा करता है और यही खर्चा ढाई सौ रुपए है, यानी बीस परसेंट ढाई सौ है, तो आपको हंड्रेड परसेंट इनकम तो हंड्रेड परसेंट होगी, यानी हंड्रेड परसेंट पूछा गया, यानी कि बीस का पांच गुना, यानी कि कितना हो जाएगा, ढाई सौ का पांच गुना। तो ऐसे प्रश्न आते हैं, लेकिन आपको अगर घबरा गए परसेंटेज में बहुत नॉर्मल से प्रश्न। अब कहा गया एक ट्राइंगल की साइड तीन रेशियो चार रेशियो पांच के रेशियो में, वैसे सी ऐसा तो कहेगी नहीं भैया कि ये लो दो नंबर आप ले लो दो नंबर, वो तो यही कहेगी ना कि तीन चार पांच का मतलब राइट एंगल होता है, वो लिखेगी नहीं। और उसका पेरीमीटर दे दिया गया, एरिया निकालना है, क्या दिया गया। एक बात बताओ, अगर तीन हो पहली भुजा, दूसरी भुजा चार हो, तीसरी भुजा पांच हो, तो योग कितना हो जाएगा बारह, बारह बराबर चौबीस, यानी एक रेशियो बराबर दो यूनिट, एक रेशियो बराबर दो यूनिट। तो आपको राइट एंगल ट्रायंगल के लिए बस लंब और आधार चाहिए, तो लंब हो गया छह और आधार हो गया आठ, तो एरिया कितना हो जाएगा छह और आठ का गुणनफल और इसका आधा चौबीस। लिखना नहीं है, लिखना पाप है, लिखना पाप है, नदी किनारे सांप है, ठीक है, और आस में बैठा तुम्हारा बाप है कि नौकरी मिलेगी। ये देखो अगला प्रश्न देखो, प्रॉफिट ऑब्टेन बाय वेंडर बत्तीस सौ में अगर बेचे तो सात बटे पांच हिस्सा प्रॉफिट होता है, अगर उसी वस्तु को तीन हजार में बेचे उसका तो कॉस्ट प्राइस बताना है। अब बताओ ऐसे कैसे निकालोगे? आपने कहा हमने पहले दोनों मूल्य लिख लेना, एक जगह लिखा तीन हजार, एक जगह लिखा बत्तीस सौ। अब हमसे क्या कहा गया?
कि अगर हम किसी वस्तु को तीन हजार में बेचते हैं तो जितना लाभ होता है उसका सात बटे पांच गुना बत्तीस सौ में बेचने पे होता है। अब देखो तीन हजार में बेचने पे अगर पांच एक्स का लाभ होता है तो बत्तीस सौ में बेचने पे सात एक्स का लाभ होता है। ये तो मतलब हुआ कि इसका सात बटे पांच गुना, यानी कि बत्तीस सौ में कितना बढ़ा लाभ। अगर तीन हजार में बेचे थे तो जो लाभ था उससे बत्तीस सौ में बेचने दो सौ ही तो बढ़ा, और दो सौ बराबर दो एक्स हो गया। देखो पांच एक्स से लाभ सात एक्स हुआ, इसका मतलब दो एक्स, तो दो एक्स बराबर दो सौ यानी एक्स बराबर सौ। अब यानी कि पहले लाभ कितना हो रहा था पांच सौ, तीन हजार में बेचने पे अगर पांच सौ का लाभ हो रहा है यानी कि क्रय मूल्य पच्चीस। ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है, बहुत आसानी से करोगे, बहुत आसानी से प्रश्न हो भी जाएंगे। एक धन था उसको दो अनुपात पांच अनुपात सात के अनुपात में एबीसी के बीच डिवाइड किया गया और डिवाइड किया जाना था, लेकिन उन्होंने गलती से कर दिया पांच अनुपात दो अनुपात सात के अनुपात में, और जिससे बी का तो एक सौ पचास रुपए का नुकसान हो गया। आपको बताना है हिस्सा कि मतलब टोटल मूल्य कितना था। हमने प्रश्न देखते ही लिखा एबीसी बड़े बड़े अक्षरों में, दो पांच सात लिखा, वहां डिजाइन न ढूंढना, मैं तो यहाँ मास्टर हूं तो कलर चेंज कर देता हूँ। अब भाई साहब यहाँ पे इनको मिल गया पांच अनुपात दो अनुपात सात में, इनमें नुकसान किसका वो भैया, इसमें नुकसान हो गया बी का। अभी बी को कितना मिल रहा है दो हिस्सा आउट ऑफ पांच सात बारह और दो चौदह, यानी दो बटे चौदह हिस्सा। पहले बी को कितना मिल रहा था पांच बटे चौदह, यानी नुकसान कितने का, पहले पांच बटे चौदह मिलना था, अभी दो बटे चौदह मिल रहा है, यानी नुकसान कितने का हुआ तीन बटे चौदह। जितना धन था उसके तीन बटे चौदह का नुकसान, तीन बटे चौदह बराबर डेढ़ सौ दिया गया, यानी एक बटे चौदह पचास, यानी कि पूरा धन सात सौ। अरे एक बटे चौदह बराबर अगर पचास है तो भैया पूरा धन कितना हो सात सौ, यही पूछा गया। अब इसमें बताओ कहाँ कलाबाजी दिखानी है, कहाँ पे आपको मास्टर की वो वाली ट्रिक लगानी है कि जिसमें आपका हाड़ कप जाए। पाई चार्ट जो है परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट दिखा रहा दिखाता है कि कितने स्टूडेंट किस सब्जेक्ट में पढ़ रहे हैं। अब आपको क्या निकालना है कि रेशियो निकालना है, इस पे फोकस करना है, क्या निकालना है रेशियो किसके बीच, बीसीए जो पढ़ रहे हैं और बीएससी पढ़ रहे हैं, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट बारह सौ। देखो परसेंटेज में दिया रहा और रेशियो पूछा जाए तो आपको कुछ भी कैलकुलेट नहीं करना, बस देखो बीसीए कहाँ है, बीसीए है आपका यहाँ पे बारह परसेंट और बीएससी वाले कितने अट्ठारह परसेंट। बारह और अट्ठारह का रेशियो अगर निकालना आपको नहीं आता तो आप एक काम करो तैयारी छोड़ दो, ठीक है। छह दूनी बारह, छह तिया अट्ठारह होता है। एक वस्तु को कुछ मूल्य पे बेचने पे अंकिता को दस परसेंट का लाभ होता है, अगर दुगने पे बेच दिया जाए तो कितना गेन परसेंटेज होगा। सिंपल सा ऐसे जैसे कुछ भी दिखे दस परसेंट लाभ मतलब कि दस में खरीदा ग्यारह में बेचा, दस में खरीदा तो ग्यारह में बेचा। अब दो गुना बेचना है यानी कि ग्यारह के बजाय बाईस में बेचना है, समझ रहे हो, यानी कि आपका कितना परसेंट का लाभ हो जाएगा दस से बाईस, यानी कि बारह का फायदा दस पे, यानी एक सौ बीस परसेंट। अब ऐसे समझो कि पहले देखो मान लो कि दस परसेंट, मान लो ऐसे देखो दस परसेंट लाभ हो रहा था, अब दुगना करोगे तो बीस परसेंट तो वो लाभ हो गया, और दुगना कर दिया तो पहले क्रय मूल्य प्लस दस परसेंट था तो क्रय मूल्य तो दो बार आएगा, यानी कि सौ परसेंट और आ जाएगा, यानी एक सौ बीस परसेंट लाभ। तो दिमाग लगाओगे तो ऐसे, अगर कम दिमाग लगाओगे तो भी हो गया। दिमाग ज्यादा होना भी जरूरी नहीं है, ज्यादा ज्यादा आईआईटीएन ऐसे सोच लेगा, आप ऐसे सोच लोगे, समय तो नहीं गया ना।
तो इसका मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में ज्यादा लल्लू पंजू नहीं करना है और ना खीस निपोरना है कि ऐसा ही ही बहुत बढ़िया प्रश्न मास्टर बता दिया और फिर एग्जाम में जाके ओ भाई तो बहुत इजी आ गया ये प्रश्न, जो ये मैथ करने में मैंने टाइम लगाया था बैच खरीद के उल्टी सीधी चीजें पढ़ने में, और सब्जेक्ट पढ़ा होता तो आज सिलेक्शन हो जाता। टीचर्स को ये चीज समझनी पड़ेगी और इवन आपको भी कि भैया सिलेक्शन मैथ पढ़ने से या कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ने से नहीं होता, ठीक है, और ना एसी ऑन करने से होता है। ये होता कैसे है, प्रीवियस ईयर को एनालाइज करो, कैसे पढ़ना वो समझो। जब मैं कहता हूँ एनालाइज करो, अब डांट इस वजह से रहा हूं ताकि छोटे बड़े भाई हो वहां mts बन के आ जाओ, मैं काम नहीं करवाऊंगा अगर मेरी ऑफिस में आए। मैं कहूंगा cgl के लिए पढ़ो, cgl पढ़ लिया, यूपीएससी पढ़ लो, जो मन करे पढ़ो, बस एग्जाम एक बार नौकरी में आ जाओ, क्योंकि मैंने जैसा कि बताया झूठ बोलना पाप है और नौकरी के आस में बैठा तुम्हारा बाप है, तो वो चीज समझना। डिफरेंस बिटवीन कंपाउंड इंटरेस्ट और interest compounded half yearly and simple interest for three years at five percent per annum. देखो सिंपल सी बात क्या दी गई, कहा कि difference between compound interest, interest compounded half yearly on बहत्तर हजार फॉर डेढ़ years at ten percent per annum and it's simple interest for three years. अब देखो क्या कहा गया, सिंपल सी बात दे दी गई कि दस परसेंट जब रेट है कंपाउंड इंटरेस्ट लिया जाए छमाही के हिसाब से, ठीक है, दस परसेंट साल, सालाना रेट है, डेढ़ साल का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालो लेकिन ब्याज छमाही लगाओ, और उसका तीन साल की रेट, मतलब तीन साल के लिए पांच परसेंट की रेट पे सिंपल इंटरेस्ट। प्रश्न को दो भागों में बांटते हैं। पहले तो एक बात बताओ, दस परसेंट अगर वार्षिक ब्याज की दर है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ मेरे भाई कि दस परसेंट वार्षिक ब्याज के दर का मतलब पांच परसेंट छमाही, और डेढ़ साल में कितने छमाही? तीन, यानी पांच परसेंट जो कंपाउंड इंटरेस्ट मिल रहा है वो तीन बार मिलेगा, यानी कि बीस होता तो पांच परसेंट का मतलब इक्कीस हो जाता एक साल में, दो साल में इसके पावर दो, तीन साल में इसके पावर तीन, यानी कि तीन होने का मतलब कि अगर आठ हजार होता, देखो आठ हजार होता बीस के पावर तीन, तो ये बानवे सौ इकसठ हो जाता, यानी आठ हजार होता तो बारह सौ इकसठ रुपए का ब्याज मिलता, लेकिन मूलधन आठ हजार नौ के बहत्तर हजार है, यानी इसका नौ गुना, तो ब्याज भी इसका नौ गुना हो जाएगा, यानी बारह नवैया एक सौ आठ, यानी कि दस हजार आठ सौ उधर और पांच सौ चालीस उधर, यानी कि ग्यारह हजार, दस हजार आठ सौ, पांच सौ चालीस, ग्यारह हजार तीन सौ चालीस रुपए आपको ब्याज मिलेगा। अब आपने कहा ये तो अनोखा ही हो गया, मैंने कहा काहे अनोखा हो गया बे? आपने कहा बारह सौ इकसठ को नौ गुना करना था और हमने तो कुछ गलत कर डाला। मैं कहा कुछ गलत नहीं किया। अब देखो पांच परसेंट की रेट से तीन साल का निकालो पहले आप, पांच परसेंट की रेट से तीन साल का कितना हो जाएगा पंद्रह परसेंट, बहत्तर हजार का पंद्रह परसेंट निकालने जाओगे दस परसेंट बहत्तर सौ हो गया, पांच परसेंट छत्तीस सौ हो गया, यानी कि दस हजार आठ सौ तो ऐसे भी मिल रहा था, दस हजार आठ सौ तो सिंपल इंटरेस्ट भी मिल रहा था, इन्हीं दोनों का डिफरेंस पूछा गया था। आपने कहा पांच सौ कितना आ गया, ये नौ इक्कम नौ, अच्छा तेरह ग्यारह हजार तीन सौ उनचास में से इससे घटाओगे पांच सौ उनचास आ जाएगा। ये तो एकदम बेसिक वाली मेथड हो गई। अब मास्टर तो वहां पे ऐसे करवाएगा नहीं क्योंकि आपके पास इतना सोचने का टाइम तो है नहीं, तो आपको क्या काम करना है, आपने कहा अगर मैं चाहूं तो इसको कह सकता हूं कि कंपाउंड इंटरेस्ट पांच परसेंट की रेट से तीन साल का और सिंपल इंटरेस्ट पांच परसेंट की रेट से तीन साल का डिफरेंस बताओ। तो मैंने कहा इसका क्या होता है, आपने कहा P into R by hundred का होल स्क्वायर और इंटू आर बाई हंड्रेड।
प्लस वन। आपने कहा ऐसा तो नहीं होता, मैं कहा फिर आपने कहा यहाँ थ्री होता है, मैं कहा बिल्कुल सही पकड़े हो। तो तीन साल के लिए ये आप जाके सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट की एक वीडियो मैंने करवाई है एक डेढ़ घंटे के, सारे कॉन्सेप्ट इंस्टॉलमेंट से लेके सारे बता रखे हैं, देख लेना। P into R by hundred का होल स्क्वायर प्लस, अब देखो यहाँ पे प्रिंसिपल कितना है बहत्तर हजार लिख दो, आर बाई हंड्रेड पांच बटे सौ यानी एक बटे बीस का होल स्क्वायर यानी एक बटे चार सौ कर दो, और एक बटे बीस धन तीन यानी कि कितना हो जाएगा एक बटे बीस धन तीन, अरे एक बटे बीस और धन तीन, एक बटे बीस और धन तीन कितना हो जाएगा इकसठ बटे बीस। अब इसी को काटना था चार सौ आठ हजार नवा बहत्तर हजार नौ गुणे इकसठ पांच सौ उनचास। तो फॉर्मूला ये याद रखना था, सीधे वैल्यू पुट करना था, एक लाइन में जो मास्टर कहते हैं आंसर आता है ऐसे आता है। अब या फिर आप पांच पांच परसेंट का सक्सेसिव तीन बार निकाल लेते तो पांच पांच परसेंट का सक्सेसिव निकाल भी के भी कर सकते थे। मेथड इज ऑल योर्स, जो मन, मन करे वो करो। समझ में आया बात? ठीक है। अब देखो डीआई का प्रश्न इस बार CHSL में अच्छा आया था, तो मेरे हिसाब से आपके इसमें भी mts में भी अच्छा आएगा। क्या कहा गया कि आपको दिया गया table show centre and post wise number of candidate, यानी कि किस पोस्ट पे कितने, किस सेंटर पे कैंडिडेट है। या मुंबई में officer clerk supervisor field officer कैसे ऐसे अलग अलग शहरों में दिया गया। तो कहा गया हाईएस्ट नंबर ऑफ कैंडिडेट किस शहर में, यानी कि आपको टोटल जोड़ना है। अब देखो यहाँ पे अनुमान लगाना है, देखो हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई और कोलकाता, बेंगलुरु तो ऐसे नहीं कैलकुलेट करना है। अब देखो सबसे बड़ी बड़ी रकम कहाँ दिख रही है, आपने कहा देखो सब जगह तो यहाँ पे कम कम दिख रहा है, लेकिन मुंबई देखो बारह अठारह तीस आठ अड़तीस दो सौ तीन सौ बयासी लिख लेते हैं। अगर यहाँ जोड़े तो आठ दस अट्ठारह छह चौबीस एक यानी दो सौ इकतालीस हो गया। अगर यहाँ जोड़े नौ छह पंद्रह पांच बीस बीस आठ हो गया, दो सौ आठ हो गया, चौदह अट्ठारह बत्तीस छह अड़तीस अड़तीस पॉइंट समथिंग हो गया, यानी सबसे ज्यादा कहाँ है कोलकाता में। जोड़ना घटाना तो है डीआई में। अब कुछ लोग कहते हैं कैलकुलेशन का काम काम आएगा, यहाँ काम आ जाएगा, तो आप लोग घबरा जाते हो, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। बाकी कुछ सिंप्लीफिकेशन का प्रश्न है, इसका मतलब आपको दो नंबर देने के लिए आया है, मतलब एक प्रश्न सही होने के लिए। डिवीजन सबसे पहले करोगे या ऑफ? ऑफ करोगे सबसे पहले, उससे पहले ब्रैकेट देख लोगे। नहीं आपने कहा ऑफ तो है ही नहीं इसमें, मगर तो डिवीजन से शुरू कर दो, करो। बाईस में दो से डिवाइड करोगे ग्यारह, ग्यारह पैंतालीस में से घटेगा चौंतीस, चौंतीस प्लस बारह छियालीस, छियालीस और ये दो अड़तालीस, अड़तालीस और ये कितना अड़तालीस और ये कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव यानी अड़तालीस पॉइंट पांच यहां तक हो चुका है। ये कितना हो गया पॉइंट पांच और जोड़ लो और एक और जोड़ दो, ये पॉइंट पांच हो गया, अड़तालीस एक उनचास और एक पचास हो गया। अब इसमें क्या था सिंप्लीफिकेशन में, कहां मंत्र पढ़ना था? सिंपल इंटरेस्ट चौवन सौ रुपए पे सात साल के लिए चार परसेंट की रेट से। अब बताओ सात सात साल में चार परसेंट की रेट से कितना परसेंट, अट्ठाईस परसेंट। आपने कहा ये तो बड़ा गड़बड़ हो गया, मैं कहा कैसे? आपने कहा इसका दस परसेंट मैं बताऊं अगर पूछूं तो कितना होगा? आपने, मैंने पूछा कि दस परसेंट बताओ, आपने कहा पांच सौ चालीस, मैं कहा तीस परसेंट जल्दी से करके बताओ, आपने कहा सोलह सौ बीस, मैं कहा इसका एक परसेंट, आपने कहा चौवन, मैंने कहा दो परसेंट, आपने कहा एक सौ आठ, मैं कहा इसमें से घटा दो, आपने कहा क्यों? मैंने कहा ये तीस परसेंट था, ये दो परसेंट था, आप आराम से तीस में से दो घटाओगे तो अट्ठाईस परसेंट आ जाएगा, यानी पंद्रह सौ बारह हो जाएगा।
कैलकुलेशन आपके हाथ में, कैसे करना चाहते हो आपका। अब कुछ लोग कहेंगे ऐसे मैं नहीं करना चाहता, तब मैंने कहा अट्ठाईस परसेंट चौवन सौ का कैसे निकालू, अट्ठाईस का पचास चौदह सौ हो गया, और अट्ठाईस गुणे चार एक सौ बारह, यानी कि चौदह सौ और एक सौ बारह करके जोड़ सकते हो। दो संख्याओं का रेशियो ही है, उनका एलसीएम दिया गया। जब ऐसा कुछ दिया जाए तो आप क्या काम करो, इसका एचसीएफ जो होता है वही रेशियो में डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो, यानी टू एच इसका रेशियो हो गया, टू एच सॉरी एच इसका एचसीएफ हो जाए तो पहली संख्या टू एच हो जाएगी, दूसरी संख्या पांच एच। ये कॉन्सेप्ट क्या है नंबर सिस्टम का? नंबर सिस्टम का ये कॉन्सेप्ट कुछ इस प्रकार से कहता है कि भैया अगर ए और बी दो संख्याओं का रेशियो और इनका जो एचसीएफ है यानी कि मासा एच हो, तो पहली संख्या एच ए हो जाएगी, दूसरी संख्या एच बी हो जाएगी, राइट। तो आपने कहा पहली संख्या टू एच, दूसरी संख्या पांच एच, तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा दस एच, दस एच बराबर अस्सी यानी एच बराबर आठ, अब एच बराबर आठ तो पहली संख्या सोलह, दूसरी संख्या चालीस। बताओ इसमें कहां मंत्र पढ़ना था? नंबर सिस्टम की अपनी वीडियो देख लेना, बहुत कम टाइम में आपका सब रिवीजन हो जाएगा। अगर आपको नहीं देखना कुछ और तो, और देख रखा तो बस आपको ये प्रश्न करो अगला, चलो फटाफट बजाओ। एक्स आठ पेज तीन मिनट में, अब एक्स्ट्रा एफिशिएंसी तो निकालोगे क्योंकि टाइम एंड वर्क में ऑल अबाउट एफिशिएंसी। आठ पेज तीन मिनट में यानी एक मिनट में, वाई तीन पेज पांच मिनट में यानी कि तीन बटे पांच पेज पर मिनट, और एक साथ काम करें तो पंद्रह मिनट में कितना। अब एक बात बताओ, अगर पंद्रह मिनट तक ये टाइप करेंगे, पंद्रह मिनट तक ये टाइप करेंगे तो निकाल लो, छोड़ो वो सब। तीन मिनट में आठ पेज, पंद्रह मिनट में चालीस, तीन पेज पांच मिनट में तो पंद्रह मिनट में नौ पेज, चालीस नौ उनचास, टोटल उनचास। जो मन करे मेथड लगाओ, दिमाग जहां भी क्लिक करे करो, फटाफट आपसे प्रश्न हो जाना चाहिए। That's it, simple interest या हो चाहे कंपाउंड इंटरेस्ट हो चाहे जो। दो ट्रेन है इक्वल लेंथ की, पैरेलल लाइंस पे सेम डायरेक्शन, जैसे सेम डायरेक्शन में मर, मतलब आए वैसे आप तुरंत कह दो मरो ना, आप relative speed S one minus S two कर दो। एक छत्तीस से दौड़ रही है, एक चौवन से, एक छत्तीस से दौड़ रही है, एक चौवन से दौड़ रही है। आपने कहा रिलेटिव स्पीड घटा दो, अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटे हो गया। अब आपने एक चीज कहा, आपने कहा फास्टर ट्रेन माने एक ये वाली दूसरी वाली ट्रेन को अड़तालीस सेकंड में पार कर देती है। देखो एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करेगी तो आप खुद ही सोचो, आप पीछे वाली ट्रेन में बैठे थे, आगे वाली ट्रेन को पार करना था, दूर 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 करके जाओगे, लेकिन पहली वाली ट्रेन तो यहाँ ऐसे वो भी तो चल ही रही है, यानी आप उसके पीछे से पीछे से लगोगे, पूंछ से, और एकदम आगे तक निकल जाओगे। तो आपकी ट्रेन मान लो आप इंजन, आप मान लो इंजन पे बैठो, आप ही ड्राइवर हो, तो आप ये तो टच कर गए पूंछ, लेकिन आप चलते जाओगे चलते जाओगे, आप जब इंजन के पास पहुंचोगे तो क्या ट्रेन पार हो चुकी? नहीं, आपकी पूंछ तो अभी पूरी पूरी बची है, यानी आप उसकी लंबाई पूरी कवर करें इंजन से, और फिर आपका इंजन उतनी दूरी निकले कि आप पूंछ जो है आपकी उसके इंजन के पास पहुंच जाए। नहीं टोटल दूरी ऐसे आए थे <coughs> ऐसे थे, यहां से चलना शुरू किया, फिर ये चीज यहाँ आ जाए तब आप समझ लो कि इसकी दूरी तय की, और फिर यही चीज यहाँ आ जाए और आपकी पूंछ जो ये थी ये यहाँ आ जाए, यानी एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करने में कितनी दूरी तय करती है, L one plus L two. यहाँ पे लंबाइयां बराबर है।
आपने कहा एल एल टू एल चलना है, 18 किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पांच बटे अट्ठारह गुणा करना पड़ता है, सबको पता है। किलोमीटर प्रति घंटे मीटर पर सेकंड पांच बटे अट्ठारह गुणा, यानी कि इसकी स्पीड पांच मीटर पर सेकंड हो गई। पांच मीटर पर सेकंड चलते हो तो आपको टाइम कितना लगता है, अड़तालीस सेकंड का। कितनी दूरी तय करने में, टू एल। अब आप एक बात बताओ, दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय, पांच गुणे अड़तालीस, दो सौ चालीस मीटर आपको दूरी तय करी है कुल, पांच टू एक अड़तालीस टू एक, पांच अड़तालीस का गुणा दो सौ चालीस हुआ, दो सौ चालीस ही तो दूरी है, यानी टू एल बराबर दो सौ चालीस, तो लंबाई कितना हो गया? काहे दिमाग लगा रहे हो फर्जी, ठीक है। चार किताबें आठ पेन इतने में खरीदी गई, एवरेज प्राइस बुक का पैंतीस रुपए है, एवरेज प्राइस पेन का बताओ। एक बात बताओ, एक बुक अगर एक सौ चालीस रुपए पैंतीस रुपए की खरीदी जाती है तो चार किताबें कितने की खरीदी गई, एक सौ चालीस की, यानी एक सौ चालीस ये जुड़ गया, एक सौ चालीस प्लस आठ पेन का मूल्य बराबर दो सौ साठ, यानी कि आठ पेन का मूल्य एक सौ बीस, आठ पेन एक सौ बीस की तो एक पेन, प्रॉफिट एंड लॉस फलाना और ढिमका कह देते हो आप, लेकिन कुछ भी नहीं रहता। एक बैट्समैन है बल्लेबाज, छियानवे तेरहवीं इनिंग में बढ़ाता है तो उसका एवरेज तीन से बढ़ गया। एक बात बताओ, एवरेज तीन से बढ़ गया, यानी कि भैया एक बात बताओ, उससे पहले कितना था, बारह इनिंग का एवरेज तीन से बढ़ा दिया, यानी कि वो कितना रन ज्यादा बनाता है, बारह गुणे तीन, क्योंकि बारह पे एक एक एक, एक सब पे प्रत्येक प्रत्येक पे तीन तीन बढ़ा, यानी छत्तीस बढ़ा दिया, छत्तीस बढ़ा दिया, राइट, ऐसे समझो छत्तीस बढ़ा दिया ना। अब आपने कहा ये क्या कर दिए, तेरहवीं इनिंग में भी तो बढ़ेगा। मैं कहा वही सोच रहा हूं लल्ला कि तेरहवीं इनिंग में, तेरहवीं इनिंग में ऐसा कुछ रन बनाता है कि बारह लोगों पे तीन तीन बढ़ा देता है, समझ रहे हो, बारह लोगों पे तीन तीन बढ़ा देता है, यानी कि छत्तीस बढ़ा देता है, छत्तीस बढ़ा, यानी छियानबे में औसत सबका तो बढ़ाया ही बढ़ाया और छत्तीस एक्स्ट्रा बारह लोगों के लिए लेके आया था। आप ऐसे समझो तेरहवीं इनिंग में जो रन बनाया उसे बारह लोगों का पहले तो तीन बढ़ा, यानी कि वो औसत जितना हुआ है उतना तो बनाया ही बनाया, और प्लस बारह लोगों पे और तीन तीन, यानी बारह इनिंग के लिए और तीन तीन रन बनाया, यानी छत्तीस रन, औसत प्लस छत्तीस बराबर छियानवे, यानी औसत अब कितना हो गया साठ। एक्स क्या है, तेरहवीं इनिंग के बाद औसत तक तो बनाया ही बनाया, और प्लस तीन तीन रन बारह इनिंग पिछली वाली के लिए भी बनाया। तो बस सिंपल सी बात थी, इसमें कुछ कैलकुलेशन नहीं करनी थी। अगला प्रश्न देख लो, एक सौ आठ मीटर पे था, ठीक है। अब थीप इक्कीस के स्पीड से भागता है या तेईस के स्पीड से, ठीक है। एक सौ आठ मीटर की दूरी ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा, आपने कहा दो किलोमीटर प्रति घंटे, यानी कि एक सौ आठ मीटर ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा, एक सौ आठ बटे दो गुणे पांच बटे अट्ठारह, इतना सेकंड लगेगा। अरे रिलेटिव स्पीड एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं तो ये चाल हो गई है, इतना समय लगा। और इतने समय में चोर भाई साहब इक्कीस गुणे पांच बटे अट्ठारह से कितना दूरी तय करेंगे, इक्कीस गुणे पांच बटे अट्ठारह, बस यही सॉल्व करना था। देखो ये चाल है, ये समय है, तो ये दूरी हो जाएगी। आपने कहा पांच बटे अट्ठारह पांच बटे अट्ठारह काट दो, मैं कहा बहुत सही आपने काम किया। अब मैंने कहा एक काम करो, दो से इसको चौवन काट दो, अब चौवन गुणे इक्कीस कर लो, बस आपका आंसर है चौवन गुणे बीस, हजार अस्सी और चौवन और जोड़ दोगे ग्यारह सौ चौंतीस, ठीक है। अब हमारा हो गया मैथमेटिक्स खत्म, देखो मजाक मजाक में खत्म कर दिया। अब आते हैं सिलॉक्स के प्रश्न। सिलॉक्स में क्या होता है, all cakes are biscuit, some biscuits are tarts, are all tarts are pudding, तो इसमें पुडिंग, सॉरी पुडिंग। अब देखो ऐसे कैसे फिगर बनाएंगे, केक्स हैं हर केक बिस्किट है, यानी कि केक बिस्किट के अंदर आ गया। और सम बिस्किट्स आर टार्ट्स, ये टार्ट्स हो गए मान लो। All tarts are puddings, all tarts are pudding, ये पुडिंग हो गई मान लो। तो आपसे क्या स्टेटमेंट में दिया गया, कहा कि सम बिस्किट्स आर केक्स, बिल्कुल सही है पहला स्टेटमेंट तो। और सम पुडिंग्स आर बिस्किट, सब पुडिंग्स आर बिस्किट, बिल्कुल सही है। देखो पुडिंग वाला कुछ बिस्किट है कि नहीं है, तो दोनों कंक्लूजन सही हो गया नहीं हो गया। तो इस तरह से आपको कुछ करना होता है। रीजनिंग का नोट्स मैंने टेलीग्राम पे डाल रखा, देख लेना, वहां से आपकी चीजें सॉल्व हो जाएंगी। अगला प्रश्न देखो, देखो लिटरली बताऊं मैं, आपको लगेगा शो ऑफ कर रहा है, बट सच में नहीं देखा मेरे भाई, सच में नहीं देखा, ठीक है। तो हाँ <coughs> अब देखो ये कहा गया कि जैसे मुझे दिखा कि ये बताओ कि कौन सा, इसमें कई बार गलती हम क्या कर देते हैं कि कई बार वो कहता है कि तीन फॉलो कर रहे हैं, एक नहीं फॉलो कर रहा, उसको आइडेंटिफाई करो। और कई बार कहता है कि कोई एक फॉलो कर रहा है बाकी नहीं कर रहे तो उसका बताओ। तो यहाँ पे कहा गया कि कोई एक रिलेटेड है बाकी तीन नहीं है। तो देखो आठ सात सौ बीस, आठ नौ बहत्तर के बाद जीरो लगा दो, सोलह पंचे अस्सी के बाद जीरो लगा दो। तो अगर देखो तेरह पंचे पैंसठ के बाद जीरो है, नहीं। चौदह पंचे सत्तर के बाद जीरो है, नहीं। सात अट्ठे छप्पन के बाद जीरो है, नहीं। अठारह सत्तर एक सौ छब्बीस के बाद जीरो है, बिल्कुल सही हो गया, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना था। अब देखो सतहत्तर सात सौ चौवन पचहत्तर दो सौ चौबीस, पचहत्तर के बाद तीन दो, पचहत्तर के बाद चार दो, पचहत्तर के बाद, अब देखो एक बात बताओ, पचहत्तर के बाद यहाँ पे कितनी बार दो आया, तीन बार। यहाँ पे कितनी बार आया, चार बार। यहाँ पे कितनी बार आया, पांच बार। यहाँ पे दो बार। तो इससे पहले पचहत्तर के बाद एक, एक ही तो आएगा, और इससे पहले पचहत्तर, उसके बाद चार, बस एक ही बार दो लगा दो, बात खत्म हो गई। क्या क्या आठ इज रिलेटेड टू चालीस इन अ सर्टेन लॉजिक, आठ चालीस से जिस प्रकार से रिलेटेड है उसी प्रकार से तीन पंद्रह से रिलेटेड कहा गया, यानी पांच से गुणा हुआ तो बावन में पांच से गुणा कर दो, सिंपल सी बात है। कहा गया एल सी एन टी, देखो एल सी एन टी को कहा गया एन ई पी बी के फॉर्म में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो कहा गया एच बी ई आर को जे, एच बी ई आर को उसी फॉर्म में जे डी जी टी, मुझे लिटरली अब कोड कोड वोड नहीं याद रह गया। कहा गया उसी प्रकार से ओ एस सी एफ को क्या लिखेंगे, ओ एस सी एफ। अब देखो मैं पहले कॉन्सेप्ट लगाता हूं, L M N C D E N O P T U B, तो एक एक छोड़ा, O B O P Q S T U E C D E F G H, answer जहां भी दिखे मार्क कर दो, एक एक का गैप ले लो बस। कहा कि कोरल को जिस तरह से देखो, मैं पहले ऐसे समझो, ओ एच सी करा गया, मुझे देखते ही दिख गया, एल ए आर यानी कि C H O R A L जो लिखा था उसमें हमने यहां से शुरू कर दिया ओ, फिर यहां से एच, फिर यहां से सी, फिर ऐसे पीछे वाले को पलट दो L A R L A R, ऐसे आप आपसे कहा कि गैलरी, गैली को कैसे लिखेंगे, तो G A L L E Y. तो आप क्या काम करोगे, पहले तीन तीन मिनट तोड़ो, तो पलट लिया, अब इसी को पलट मतलब तोड़ लिया, फिर पलट दो एल ए जी, इसको पलटने पे आएगा और वाई ई एल ये आ जाएगा। तो देखो जहां पे लिखा हुआ वही मार्क कर दो, ये मतलब क्लिक कर जाना चाहिए। प्रैक्टिस मॉक इतना किस लिए देते हो, कहा कि टी, देखो ये सीरीज देखो, टी के बाद यू हुआ, यू के बाद बी हुआ, बी के बाद डब्ल्यू हुआ, डब्ल्यू के बाद क्या आएगा, एक्स आएगा। तो कहां पे एक्स था, mts में यही चीज आसान हो जाती है कि एलिमिनेशन आसान होता है। क्लियर।
मैंने सोचा था केवल मैथ करवाऊंगा, लेकिन अब रीजनिंग हो रही है तो करवा दे। <laughs> चौबीस गुणे समथिंग एक सौ, देखो जब इतना बड़ा है तो जोड़ा तो नहीं गया होगा, क्योंकि देखो कुछ जोड़ चौबीस चौके छियानवे, सौ चौके चार सौ, यानी कुछ कुछ तो गड़बड़ है तय। तो चौबीस एक सौ तीन, चार सौ अट्ठानवे, चौबीस सौ तिहत्तर और एक दो तीन चार आठ, और फिर कुछ आएगा यहाँ पे कुछ। देखो चौबीस का कितना गुना हुआ, चौबीस चौको छियानवे, ठीक है, और में से जोड़ा गया सात, या हम कहें चौबीस गुणे पांच, चौबीस पंचे एक सौ बीस माइनस सत्रह, ऐसे एक सौ तीन गुणे पांच पांच, एक सौ तीन गुणे पांच माइनस सत्रह, हाँ ये वाला सेट हो रहा है, चौबीस पंचे एक सौ बीस माइनस सत्रह, एक सौ तीन गुणे पांच माइनस सत्रह, ऐसे चार सौ अट्ठानवे गुणे पांच माइनस सत्रह हुआ होगा, ऐसे गुणे पांच माइनस सत्रह होगा, क्योंकि दो नौ तीन पचे पंद्रह में से बिल्कुल सही, तो हम करेंगे गुणे पांच माइनस सत्रह, तो गुणे पांच करोगे पांच अट्ठे चालीस, चालीस में से सात घटेगा unit digit three, unit digit three हो गया। अब हम बारह हजार तीन सौ अड़तालीस को पांच से गुणा करते हैं, तो पांच से गुणा करना है या आधा करके, मतलब जीरो लगा के आधा कर दो, तो जीरो लगा के हम आधा कर देते हैं, तो छह सत्रह ये इतना ही हो जाएगा। देखो हमने जीरो लगा और आधा कर दिया, इसमें से सत्रह घटा लो तो छह सौ सत्रह तेईस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चौसठ इकसठ पचपन, अब देखो ये देखते क्या नजर आया, पहले तीन घटाया गया, फिर छह घटाया गया, फिर नौ घटाया गया, फिर बारह घटाया गया, पंद्रह घटाया जाएगा। अब ये ना कहना अंग्रेजी करवा दो, देखो मिरर इमेज क्या कहती है कि जैसे मान लो मैंने आर लिखा तो इसको मिरर ऐसे रखोगे तो ये आर इधर से जैसे दिख रहा है वो ऐसे ऐसे बनेगा, ठीक है। तो ऐसे जी अगर ऐसे है तो कैसे ऐसे बन जाएगा, सेवन ऐसे बन जाएगा, पी इधर का मुंह है, देखो इधर का मुंह है तो इधर का मुंह हो जाएगा, तो जहां पे दिख रहा है वैसा मार्क कर दो। ये तो आपको पता ही होगा कॉमन सेंस से, ठीक है, इसमें तो कोई कॉन्सेप्ट था नहीं। अब इसमें कहा कि identify the figure that completes. अब देखो आप इस फिगर को देखो, इस वाले फिगर को, इसमें देखो ऐसा ऐसा शेप बन रहा है, ठीक है, तो हमें भी ऐसा ऐसा बनाना पड़ेगा क्योंकि हम अलग से थोड़ी आए। मम्मी से हम क्या कहते थे कि मम्मी हम कोई अलग के बच्चे थोड़ी हैं। अब देखो हर जगह ऐसे ऐसे क्रॉस क्रॉस बन रहा है, तो इसको भी पूरा कर दो, ये वाला क्रॉस कर दिया हमने, ठीक है। अब आपने क्या कहा, आप, आपने एक चीज और कहा, आपने कहा यहाँ से एक रेखा ही नहीं जाती, दूसरी रेखा भी जाती। मैं कहा ठीक है ड्रॉ कर दो रेखा, हीरोइन वाली रेखा नहीं ये। अब मैंने कहा एक चीज का कहीं कमी तो लग रही है, आपने कहा क्या, मैं कहा इसको पूरा कर दो। अब देखो कहाँ पे ऐसा दिख रहा है, देख लो, देखो कहाँ पे दिख रहा है, ये आपका दिख रहा है, आपका मार्क हो गया, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पे, एल एन, देखो L M N O, M N O छोड़ा पी आया, क्यू आर एस छोड़ा टी आया, यू बी डब्ल्यू छोड़ा एक्स आया, वाई जेड ए छोड़ा तो बी आएगा, तो बी से स्टार्ट हुआ, आपका आंसर आ गया। अब कई जगह नहीं एलिमिनेट कर पाओगे लेकिन mts है तो कर लोगे। कहा गया all buildings are chalks, building हो गई, और all buildings are, all buildings are chalk, chalk हो गया। और no chalk is toffee, toffee इधर बना दो, जब चाक कोई, कोई चौक और टॉफी में कोई कॉम्बिनेशन ही नहीं, हटा दो। No building is a toffee, no building is a toffee, बिल्कुल सही है। देखो बिल्डिंग कहीं टॉफी में मैच कर रहा है, बिल्कुल सही हो गया। ऑल चॉक्स आर बिल्डिंग, क्या सभी चॉक्स बिल्डिंग है? नहीं, ये वाले कहाँ है, ये वाले कहाँ है? ऑल वाले में ध्यान रखना, ऑल चॉक्स बिल्डिंग है नहीं, तो केवल स्टेटमेंट एक को बस काम खत्म। यू के बाद वी डब्ल्यू छोड़ा एक्स आया, वाई जेड छोड़ा ए आया, बी सी छोड़ा डी आया, ई एफ छोड़ेंगे जी आएगा, जी से स्टार्ट आपका आंसर आ गया। कुछ भी दिमाग नहीं लगाना था।
कहा कि सर्टेन कोड में नेम को चौबीस सौ तिहत्तर लिखा जाता है, मेंड को छिहत्तर सौ समथिंग लिखा जाता है। अब देखो मैं क्या लिखता हूँ, मुझे कसम से ये कॉन्सेप्ट मैं भूल गया कि क्या था, लेकिन ट्राई करता हूँ। दो चार सात तीन, ठीक है। अब मेंड में देखता हूँ एम ई एन डी, जो नहीं हुआ तो बेइज्जती ना करना कि नहीं कर पाया मास्टर तो कुछ आता नहीं, आता था लेकिन अभी पता नहीं क्या लिखा। तो डी को किसके लिए लिखा गया, अब देखो पहले हम इन दोनों को देखते हैं। एम ई एन इसमें भी आया, एम ई एन इसमें आया। अब देखो कौन कौन सा सात इसमें आ रहा है, सात इसमें, तो मतलब तीन अगर अल्फाबेट में कॉमन है तो तीन डिजिट में भी कॉमन होने, सात सात हट गया, चार चार कॉमन, और क्या बचा, दो दो कॉमन। अब जो बचा वो एक बचे हुए का कोड यानी कि डी का कोड छह हो गया, और अगर आपसे ए का पूछा जाता तो तीन, किसका पूछा गया था, ए का। बस ये ऐसे करके करना होता है। अब कैलेंडर का मैं कॉन्सेप्ट भूल रहा हूं, लेकिन कैसे करेंगे, चलो मैं ट्राई करता हूं। कहा कि चार नवंबर 2021 को अगर थर्सडे था तो इस डेट को क्या निकालेंगे। तो देखो अगर पास ही एक ही साल का होता तो हम ऐसे कैलकुलेट कर लेते कि कितने दिन है, सात से डिवाइड करके फिर अगला अगला करके, लेकिन चूंकि एक साल की बात हो गई तो हम कैसे निकालेंगे। अब देखो चार नवंबर 2023 को निकालो तो कैलेंडर कहता है कि एक कोड लिखो एक सौ चौवालीस जीरो पच्चीस जीरो छत्तीस एक सौ छियालीस। ये आपको पता होगा कि नॉर्मल ईयर्स के लिए कोड होता है। तो हम यहाँ पे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर लिखेंगे, ठीक है। अब आप क्या काम करोगे, आप इसका 21 को मतलब लास्ट टू डिजिट लिखोगे, 21 प्लस चार से डिवाइड कर दो, चार पंचे बीस, पांच बार जा रहा है, पांच लिख दिया, प्लस नवंबर का कोड कितना है, नवंबर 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 का कोड चार है तो हमने चार लिख दिया, और प्लस डेट कितनी है चार। अब कितना बचा, इक्कीस पांच छब्बीस चार, छब्बीस चार तीस चार चौंतीस, चौंतीस में हमने सात से डिवाइड करना है, सात से डिवाइड करोगे तो शेषफल कितना आएगा, सात चौको अट्ठाईस और छह बचेगा, यानी कि Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, यानी कि फ्राइडे, फ्राइडे आना चाहिए। फ्राइडे को इन्होंने थर्सडे लिख दिया, फ्राइडे को इन्होंने थर्सडे लिख दिया, यानी एक डे बैक लिख रहे हैं। तो हम इस डेट का निकाल लेते हैं तेरह मई दो हजार तेईस, तो हम पहले क्या लिखेंगे, ईयर के दोनों लास्ट, फिर चार से डिवाइड करेंगे, चार पंचे बीस ही जाएगा, चार छह के जो रिमाइंडर छोड़ दो, और फिर मई का कोड कितना है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, दो लिख दो, फिर डेट लिखो तेरह, जोड़ दो तेरह दो पंद्रह पांच बीस और तेईस तैतालीस, तैतालीस हो गया मेरे भाई, तैतालीस मतलब सात छके बयालीस, बचा कितना एक, एक मतलब एक मतलब फर्स्ट डे, फर्स्ट डे मतलब संडे आना चाहिए, लेकिन अभी आपने देखा था जब फ्राइडे आया था तो इन्होंने थर्सडे लिखा था, यानी एक डे पीछे वाला, तो अगर संडे आएगा तो ये क्या लिखेंगे, सैटरडे, तो आपका आंसर हो गया। तो ये कोड याद रखना, ये रीजनिंग के नोट्स में मैंने करवाया भी है, हो गया तो अच्छी बात है। क्या क्या अगर आई को प्लस जे को इतना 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 लिखा जाए तो इसको भी वैल्यू निकाल, सीधे पुट कर दो, तो 105, ऐसे देखो 105 एल, एल का मतलब क्या हुआ माइनस बहत्तर, के, के का मतलब क्या हुआ डिवाइडेड बाई नौ, आई का मतलब क्या हुआ प्लस का तैतालीस, एल का मतलब क्या हुआ माइनस नौ, जे का मतलब गुणे चार, बहत्तर में से नौ आठ, आठ एक सौ पांच में से घटेगा सत्तानवे, प्लस तैतालीस माइनस छत्तीस, यानी तैतालीस माइनस छत्तीस सात, सात सत्तानवे 104 हो जाएगा मेरे ख्याल से। कहा कि इसकी जगह पे क्या आएगा, अगर प्लस माइनस और गुणे और भाग को इंटरचेंज कर दिया जाए तो 111 डिवाइडेड बाई तीन प्लस तेरह माइनस की जगह प्लस और डिवाइडेड की जगह पे गुणे में तीन और प्लस की जगह पे माइनस छब्बीस करना है, बस और कुछ नहीं करना। एक सौ ग्यारह बटे तीन, ठीक है, ये क्या करना था, प्लस की जगह पे माइनस और गुणे को भाग कर लेना है, ठीक है। तो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पे क्या आएगा अब आपको बताना है। देखो तेरह तिया उनतालीस में से छब्बीस घटेगा तेरह बचेगा, और तीन से ये घटेगा सैंतीस हो जाएगा, सैंतीस प्लस तेरह कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। E F G H I sit कर रहे हैं सर्कुलर। अब देखो कितने लोग हैं, आपने कहा तीन और तीन छह लोग हैं, यानी एक इधर बैठा <laughs> एक इधर बैठा, आमने सामने बैठेंगे ऐसे ऐसे ऐसे, एक इधर बैठेगा तो एक इसके सामने बैठेगा ऐसे, और एक ऐसे बैठेगा तो एक ऐसे बैठ जाएगा, ठीक है, तो फेसिंग द सेंटर, ठीक है। Z shift sorry J shift immediate left to I, मान लो कि आई यहाँ पे बैठा है तो जे इसके लेफ्ट में बैठेगा, यानी लेफ्ट में इधर बैठ गया। G sits second to right of I, second to right of I, first second और ये फर्स्ट सेकंड, सेकंड राइट, यानी कि जी यहाँ वहीं पे बैठ गया। आप कहा कि E sit second to G, E जो है वो सेकंड टू जी बैठता है, सेकंड राइट टू जी, यानी कि एक दो, ई यहाँ पे बैठ गया। अब बचा कितना, H sit second to F, H जो है वो सेकंड टू एफ बैठता है लेकिन लेफ्ट में, यानी कि अगर इधर से करोगे राइट तो इधर आएगा, यानी कि एच कहाँ पे बैठेगा, एफ के लेफ्ट में, यानी एफ के लेफ्ट में बैठना है तो कहाँ पे आना पड़ेगा, एफ यहाँ पे रखेंगे और एच इधर में। देखो इससे एक दो दूसरा, तो आपसे कहा कि who sits third to E, E के थर्ड कौन सा बैठता है राइट में, एक दो तीन, एच आपका आंसर हो जाएगा। ये बहुत आसान था, mts में आया था इस वजह से आसान था, वैसे मुझसे ना होता वैसे। भाई ये वाले प्रश्न जो अगले प्रश्न में क्या कहा गया, इसमें क्वेश्चन मार्क देखना है, इसमें देखना है क्या सिस्टम बैठता है, मुझे नहीं पता, ठीक है, लिटरली मुझे सही में समझ नहीं आ रहा कि क्या सिस्टम बैठ रहा है, तो देख लेना कि यू का कैसे गया, एच का कैसे गया और क्या सिस्टम है, देख लेना, ठीक है, अपने एंड पे देख लेना। अब आते हैं जनरल अवेयरनेस में क्या क्या प्रश्न आते हैं उस पर देखते हैं। जैसे इसमें पूछ लिया गया कि कौन सा आर्टिकल बताता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे प्राइम मिनिस्टर के साथ, ताकि वो एडवाइस कर सके प्रिंसिपल को, ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल प्रोविजन बताता है। आपको बताना है आर्टिकल बावन से अठहत्तर क्या है, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट उसी के अंदर है। अब ये SSC चालू चीज है, इन्होंने सतहत्तर में कुछ दे दिया, चौहत्तर में क्या दी, कुछ दे दिया, बहत्तर में दे दिया, इकहत्तर में दे दिया, तो मैं कॉपी पेस्ट करके दे, दिखा दूं। यानी कि इससे क्या पता चलता है कि हमें जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पढ़ना है या जीके पढ़ना है तो उसमें हमें देखना है कि बावन से अठहत्तर अगर प्रेसिडेंट है तो प्रेसिडेंट बावन में क्या है, तिरपन में क्या है, चौवन में क्या है, पचपन में क्या है, छप्पन में, यानी आर्टिकल कौन सा, प्रेसिडेंट वाला आर्टिकल या पार्लियामेंट का प्रेसिडेंट, लोकसभा राज्यसभा, ये पढ़ना इंपॉर्टेंट है। इस तरह से पढ़ना है। मैं क्वेश्चन आंसर तो करवा नहीं पाऊंगा। सोंगू मुखौटे डांस है, जो कहाँ का डांस है ये पूछा गया, यानी आपको क्या काम करना है, डांस फॉर्म पढ़ लेना है। क्या पढ़ना है, डांस फॉर्म, डांस फॉर्म जो भी है पढ़ लेना, दो तीन बार रिवाइज करोगे याद हो जाएगा या ऑप्शन के साथ। अभी कई बार ये पूछ लेते हैं ना कि इसमें क्या क्या पहना जाता है, जैसे आपने पढ़ा होगा कि कथक में क्या होता है, ठीक है, ये सब मतलब कौन से डांस में।
भरतनाट्यम में कैसे होता है, क्या बिहू क्या होता है, तो वो सारी चीजें स्टेट वाइज आप डांस पढ़ लेना और उसमें क्या क्या चीजें होती है थोड़ा थोड़ा करके पढ़ लेना। कितने क्लासिकल डांस, देखो एक डांस फॉर्म से यहाँ आया, एक दूसरा डांस फॉर्म से इधर आया। इसमें क्या कहा गया, साहित्य नाटक एकेडमी में अभी तक कितने डांस फॉर्म को, संगीत नाटक एकेडमी कौन से डांस फॉर्म को अभी तक रिकॉग्नाइज करा है, ये करंट अफेयर का प्रश्न है बेसिकली, ठीक है। North south corridor, golden quadrilateral super highways का जो पार्ट है वो किसको किसको जोड़ता है, पता है ना, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना जो थी वो किसको जोड़ती है, ये तो पुराना इकोनॉमिक्स का भी प्रश्न है और जीके भी का भी प्रश्न है। मुंबई टू गोवा को वेस्टर्न कोस्ट, सॉरी क्या कहा गया, stretch between Mumbai to Goa western coast, उस कोस्ट को क्या कहते हैं, वेस्टर्न कोस्ट को। कोंकण, कोरोमंडल, मालाबार कोस्ट, यानी कि जब ज्योग्राफी पढ़ने जाओ तो कोस्ट वगैरह पढ़ लेना एक बार, ये चीजें, ये तो बहुत आसान सी चीजें हैं, ये जो पढ़ना चाहिए। कहा गया कि ये फेस्टिवल के बारे में पढ़ लिया तो फेस्टिवल ऑफ इंडिया पढ़ लेना, कौन से स्टेट का फेस्टिवल क्या है, ये सारी चीजें पढ़ी जानी जरूरी है। ये देखो चैंपियनशिप कहाँ हेल्ड की गई, अब इस बार ओलंपिक से फिक्स है प्रश्न, ओलंपिक से पक्का प्रश्न आएंगे तो पढ़ लेना। गेम जो हुए है, लास्ट वर्ल्ड कप हुआ है। कहा गया कौन सा स्कीम उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च करी थी बूस्ट मिल्क प्रोडक्शन को, नंद बाबा। ये आपको पढ़ना पड़ेगा कि स्कीम कौन कौन सी लॉन्च हुई, किस, ये इंपॉर्टेंट दस बीस पच्चीस स्कीम होती है तो देख लेना कौन सी गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है। अब अगले प्रश्न को देखो क्या कहा गया, इसमें पूछा गया एटॉमिक नंबर पैंतीस पे क्या आएगा, तो आपने एटॉमिक नंबर याद ही करा, हाई लीवे बकनो फनी नामा गलसी पसला, वो जो शॉर्टकट पढ़ते थे वो वो पढ़ लेना, या फिर हाली ना करब समर बेबक का असर बारह बाल गया इंताल काशी के सनपब यूनिक, फिर एनपीएस सभी हो सही से टीपो उन्हें, ये मैं कॉलम कॉलम बता रहा हूँ, ठीक है। हेनी लो आरती करके जन से रिटर्न होना, शेर पर बैठ नदी से होकर, लेंथेनाइट बता रहा हूँ, शेर पर बैठ नदी से होकर पे हम समर में यूरोप जाकर गोल्ड खरीदा तब दिसंबर में ये वाला, फिर ऐसे मतलब लेंथेनाइट एक्टिनाइट पढ़ लिया, S block P block D block ऐसे करके, तो ये पढ़ना पड़ेगा, ये आपने केमिस्ट्री में पढ़ा हो तो पढ़ लेना थोड़ा सा, ठीक है। मुंबई इंडियंस ने किसको हराया वुमेन प्रीमियर लीग में, ये देखो आईपीएल का क्वेश्चन था, मतलब डब्ल्यूपीएल का, तो डब्ल्यूपीएल पढ़ लेना, अब इस बार आईपीएल से पूछ सकता है। तो अगर which process sometimes reduction division किसको कहते हैं, मियोसिस को, ये पढ़ लेना। इस पर मैं बायो का क्वेश्चन है तो साइंस में आपने पढ़ा ही होगा, अगर बायो पढ़ रहे हो तो अच्छे से पढ़ लेना। हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, ये आपका हिस्ट्री का प्रश्न है, हिस्ट्री में कब का, India pre independence, post independence का तो पूछते ही है, प्री इंडिपेंडेंस का भी पूछ रहे हैं, तो ये सब चीजें पढ़नी चाहिए हिस्ट्री में, देख लेना आप अपने ही। Guide in 1958 novel written by, अब ये यार ये तो वैसा सा मतलब गाइड is a, अच्छा द गाइड, सॉरी मैंने गलत ही पढ़ा, द गाइड कोई नोवेल है जिसके बारे में इन्होंने पूछा कि भैया ये किसने लिखा है ये बताना है आपको, तो किसने लिखा है ये कौन बताएगा, मैं बताऊंगा आप बताओगे, एक मिनट रुक जाओ यार, ये क्या हो गया, हाँ अब ठीक है। तो गाइड नोवेल किसने लिखा है, ये कोई आर के नारायण कोई न्यूज में रहे होंगे तो इस वजह से पूछ लिया गया। छब्बीस जनवरी को कॉन्स्टिट्यूशन इनॉग्रेशन के लिए चूज किया गया क्योंकि 1930 में सेम डेट पे क्या हुआ था, पूर्ण स्वराज मूवमेंट हुआ था, इस वजह से 26 जनवरी को मांगे। तो ये क्या है, तो आप अगली बार जब एनालिसिस करने जाते हो तो आप क्या काम करते हो, पूर्ण स्वराज रट लिया। नहीं, नमक सत्याग्रह कौन पढ़ेगा, कब हुआ था, क्विट खिलाफत मूवमेंट क्यों हुआ था, राखी कब बांधी गई थी, बांग्लादेश विभाजन कब हुआ था, इस मतलब बंगाल विभाजन कब हुआ था, 1906 में हुआ था, 1905 में, 1932 में कब हुआ था, चौरी चौरा कब हुआ था, गोधरा, देख रहे हो कांड से क्या क्या बोल जा रहा हूँ। तो ये सब चीजें पढ़ना तो डेट वोट याद रखो, SSC का है, यूपीएससी नहीं है। क्या कौन सा म्यूजिकल लीजेंड को कंपोजिंग ताल और त्रिमुखी, पंचमुखी, सप्तमुखी, नवमुखी, ये सब बना, जो ये मतलब त्रिमुखी है, पंचमुखी है, सप्तमुखी है, ये नवमुखी है, सब ताल है जो कंपोज किया है किसने, एम बालाकृष्णन, बाला मुरली कृष्णन कोई है, मतलब म्यूजिकल लीजेंड है कोई, मुझे नहीं पता, लिटरली नहीं पता। कहा गया माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन का, ये तो आपको पता है कि पॉवर्टी इंक्लूजन हटाना, ये इकोनॉमिक्स का है, तो अगर आपको इकोनॉमिक्स थोड़ी बहुत आती है तो कर लोगे, नहीं तो वैसे नहीं कर पाओगे। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी कि एचडीआई जो भी होता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, उसमें रैंकिंग वैंकिंग का पूछ लेते हैं, तो देख लेना यार ये सब। एल नीनो, एल नीनो किससे रिलेटेड होता है, हॉट वाटर करंट पता है। अब जैसे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि तूफान को अलग अलग जगहों पे क्या क्या कहा जाता है, घास की प्रायरीज क्या होती है, स्टेपीज, मतलब इस कुछ भी पूछ सकते हैं ना। तो ज्योग्राफी में टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, टर्म्स अच्छे से पढ़ो। कहा गया माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन, अभी आपने पढ़ा था कि ये नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन होती है, मतलब माइक्रो फाइनेंस यानी कि सूक्ष्म क्या बोलते हैं, सूक्ष्म वित्तीय, पता नहीं जो भी बोलते हो। पाकिस्तान ने कबड्डी वर्ल्ड कप कब जीता, ये लो वर्ल्ड कप किसका, किसका प्रश्न है, किसका प्रश्न है, डीपीएस, डीपीएसपी नहीं, ये किसका प्रश्न है, गेम या करंट अफेयर का कह सकते हो। डीपीएसपी का प्रश्न आ गया, डीपीएसपी का कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल, ये पहले कमेंट में बताना है कहां से लिया गया डीपीएसपी, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो कहां से लिए गए, directive directive principle of state policies कहां से लिए गए, और एक सोर्स क्या है, सोर्स तो जीओआई था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था। कहा गया कौन सा best known creating fusion style dance का किसने बनाया था, उदय शंकर है, ये क्लासिकल डांस फॉर्म्स। मैंने क्या बताया, फेस्टिवल्स आपको अच्छे से पढ़ने हैं, ठीक है, डांस फॉर्म पढ़ना है, म्यूजिक फॉर्म पढ़ना है, गेम पढ़ना है, ये सब करंट अफेयर के पार्ट है, स्टेटिक के भी पार्ट है, डैम्स कहाँ पे है, कौन सा पार्क कहाँ पे, ये सारी चीजें तो आपको रट जानी चाहिए तैयारी करने आए हो तो। कहा गया जनरल राष्ट्र Goftar started the purpose of social religious reform, ये जनरल राष्ट्र गोफ्तार क्या हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, ये किसने स्टार्ट करा था सोशल रिलीजियस रिफॉर्म के लिए, पारसी, हिंदू मुस्लिम और सिख का तो आपको पता होगा, ऐसा नाम ही नहीं लग रहा, राष्ट्र गोफ्तार ये थोड़ा ऐसा ही लग रहा है कि ईसाई वो करेंगे, पारसी ही करेंगे, ठीक है, सिख ईसाई कह रहा हूँ, देख रहे हो। तो ये सब चीजें आपको जब हिस्ट्री पढ़ोगे तभी चीजें समझ आएगी। अब मैं जीके का टीचर होने की मैं आपको बहुत अच्छे से बता पाऊँ। तो क्या ऑटोबायोग्राफी किसकी करेक्टली नहीं मैच है, ये करंट अफेयर का होगा हंड्रेड परसेंट, देख लेना किसका करंट अफेयर क्या है, मतलब करंट अफेयर में आपने पढ़ा होगा कि कौन सा कौन सा बुक किसकी है, ठीक है। कामाख्या टेम्पल यहाँ मैं गया हूँ, कामाख्या टेम्पल कामाख्या देवी माता गया हूँ, तो गुवाहाटी मुझे याद था, ठीक है। अब देखो इंग्लिश पे आते तो आपको क्या क्या चीजें पढ़नी है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा। इंग्लिश लैंग्वेज में tone of his voice seemed to.
इंप्लाई, इनकलकेट, इंटेंट, इनसाइट। अब ये मैं बताऊं, मुझे ग्रामर इतना ही आता है कि मैंने पढ़ते ही मुझे लग जाएगा इंप्लाई। अब आंसर भी है तो इस वजह से भी लग जाएगा, ठीक है। All life depends on a healthy planet but the interwoven systems, क्या बताना है हमें? Four words of the following sentence have been underlined given as select the option that contains a spelling error. A spelling error. Interwoven, water courses, biosphere, threatened. Threatened की स्पेलिंग क्या होती है ना, तो थ्रेटेंड की स्पेलिंग ये हो गई। थ्रेटेंड की स्पेलिंग यही तो होती है मेरे भाई, ठीक है। तो आपको स्पेलिंग सारी पता होनी चाहिए, ठीक है। थ्रेटेंड की spelling T H R E A T E N E D थी, ठीक है। इंटरवोवन पता ही है। अच्छा कॉर्डियल, कॉर्डियल मतलब क्या होता है? फ्रेंडली। अनफ्रेंडली क्या होता है? ये ब्रेव क्या होता है? एरोमेटिक। ये चारों आपको लिटरली याद होगा, तो ये आप कर ही लोगे। ये सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ड है, तो प्रीवियस ईयर के वोकैब सारे कर डालने। ये क्या है आपको बताना क्या गलत है। Hungry goblin scratch the grammar book with the feather. Hungry goblin, अच्छा इनके हंगरी की स्पेलिंग देखो, हंगरी की स्पेलिंग क्या होगी? देखो गलत है। कहा गया था स्पेलिंग एरर बताना है कि कहाँ पे कौन सा वर्ड इनकरेक्ट स्पेल्ड है। इनकरेक्ट स्पेल, माइजरेबल की स्पेलिंग क्या होते हैं? M I S E R A B L Y होता है ना, माइजरेबली। माइजरेबली की स्पेलिंग क्या होती है? M I miserably S E R A B L Y होता है, ठीक है, माइजरेबली। तो यहाँ पे माइजरेबली की स्पेलिंग गलत है, बाकी सब सही है। द रस्टी डोर मेड है, कैसा साउंड बचाएगा? रस्टी, रस्टी डोर जो क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं रस्टी डोर को? जंग खाया हुआ दरवाजा जब खोलेंगे तो स्क्रीच कैसी तेज आवाज निकालेगा ना, तो हार्श आवाज निकालेगा, ऐसा थोड़ी लो हाँ ऐसे करके थोड़ी करके निकालता है ना, तो हार्श आवाज होती है। क्योंकि वरुण को क्या करना पड़ा अपनी पापा की तबीयत के लिए, उसको अपनी जो स्टडीज थी उसको क्या करना पड़ा? अपलॉड करेगा, इमिटेट करेगा, रिवर्स करेगा, नहीं, सेक्रीफाइस कर दिया, त्याग कर दिया। तो सेक्रीफाइस पढ़ते ही समझ आ गया। बिगर फिश टू फ्राई, लो भैया बिगर फिश टू फ्राई। अब मान लो बहत्तर चूजे थे, अब देखो मैं इसको कैसे रटता, अगर मुझे याद करना होता मैं कैसे रटता हूँ। देखो मेरे पास छोटी छोटी चीजें थी, मान लो छोटे छोटे अंडे थे और मेरे पास एक बड़ी सी मछली भी दे दी इन्होंने, तो भैया ये फ्राई करना है। अब इसका मतलब क्या हुआ, बड़ी मछली दे दी कि अगर मान लो अंडे खराब हुए तो कोई बात नहीं, गाली नहीं पड़ेगी, लेकिन एक हजार की मछली है, अगर मैंने वो खराब कर दिया तो खत्म, गाली पड़ेगी और थप्पड़ भी पड़ेंगे, यानी कि बहुत बड़ा जिम्मेदारी दे दी, यानी बिगर फिश टू फ्राई, यानी या हम कहते हैं कि लार्ज वुड टू फिल, वो वाला बात हो गई कि भैया अब बड़ी चीज को रिप्लेस करना मतलब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। तो बिगर फिश टू फ्राई का मतलब हो गया having something more important to take in. मैं अगर ऐसे करता तो मैं कसम से अगर मैं अभी पढ़ा होता तो मैं ऐसे तुक्का मारता, ठीक है, कि कैसे क्या हो सकता है। क्या कहेगा, Tom waited until eleventh hour, मतलब लास्ट टाइम तक।
To start working on his term, ठीक है, यानी कि आप, आप इसको पढ़ोगे, Tom waited until to start working on his term paper but manage to finish in just in time, यानी कि उसने शुरू तो देर से किया बट टाइम से कंप्लीट कर लिया। देर से करने मतलब इलेवंथ आवर एकदम लास्ट टाइम पे, तो यहाँ पे ये भरना था। कहा गया एनॉय मतलब एनॉय मतलब होता है किसी को परेशान कर देना, तो एंटोनिम बताना था, तो ग्रेटिफाई मतलब खुश कर देना, इरिटेट इसका सिनोनिम हो जाएगा, वैक्स भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, थ्रिल थोड़ा सा अलग चीज होती है, थ्रिलिंग मतलब होता है एडवेंचरस टाइप का कुछ ऐसा कह लो, हिंदी एग्जैक्ट मुझे नहीं पता। कहा गया this is the first time I ate such a tasty cake. अब एक बात, आई एट हो गया, I have, ये प्रेजेंट परफेक्ट जाएगा या फिर पास्ट इंडेफिनिट? जब सेंटेंस स्टार्ट भी किसमें हो रहा है प्रेजेंट में, तो हम प्रेजेंट में रखें ना। आई एट सच गलत हो गया। ये पहली बार है जब मैंने ऐसा डेट खा, के, केक खाया है। अच्छा, ईट की थर्ड फॉर्म क्या होती है? ईट की थर्ड फॉर्म क्या होती है? ईट की थर्ड फॉर्म क्या होती है? ईट एट ईटन। ईटन मतलब क्या होता है? ईट एट ईटन। अरे कि हमें पैसिव वॉइस में ये पहली बार है जब I have eaten such a tasty cake, यानी कि प्रेजेंट में ही रखना है। तो क्या she will handling the baby, she will handle, she will handle ना, present indefinite, she will handle correct होगा। A old woman suddenly laughed, sounding just like an amused woman. A old woman कहा गया, क्या कहा गया? Select the option that contains. आ, ओ, एक बात बताओ, यहाँ पे क्या गलती है? A old woman, old O से स्टार्ट हो रहा है, ओ ओ वोवेल साउंड, ए आएगा एन आएगा। इनॉर्मस मतलब क्या होता है? इनॉर्मस बहुत बड़े विशाल का है, इसका एंटोनिम टीनी सा छोटा सा। गिगेंटिक मतलब भी विशाल होता है, इरिलेवेंट मतलब अनर्गल, इन अपोजिट मतलब तो क्या होता है? इन अपोजिट का एग्जैक्ट मीनिंग मैं अगर बताने जाऊं तो क्या हो जाएगा? इन अपोजिट मतलब होता है परफेक्ट, जैसे अपोजिट होता है वैसे इन अपोजिट होता है। इन अपोजिट का मतलब क्या होता है? इन अपोजिट का मतलब शायद मेरे हिसाब से वो होता है कि एडिशनल मान लो, इन अपोजिट मतलब होता है एडिशनल, ठीक है, एडिशनल, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। Indian team had its back against the wall, ये देखो, अब देखो, अब मान लो इसको मैं कैसे याद करता, मान लो आप हो और आप लड़ने गए किसी से, ठीक है, और आप ऐसे ये दीवार है और आपको यहाँ पे उसने दता दिया, दता दिया मतलब ऐसे धक्का मार के आपको यहाँ पे सटा दिया। अब आपको, आप उसको, आप तो फंस चुके हो ना, एक तरफ से वो दबाव डाल रहा है, दूसरी तरफ से दीवार, तो आप ऐसी सिचुएशन में आप कुछ नहीं कर सकते। Like I am sitting right now, कैसे पोजीशन में बैठे, आ कुछ नहीं कर सकता, किसी ने मुझे दबा रखा है ऐसे, तो क्या है, stuck in difficult circumstance भी नो एस्केप। अब मान लो कोई ऐसे खाली जगह होती, मुझे कोई धक्का मारता मैं भाग जाता, अब दीवार है पीछे मैं क्या करूं, मैं तो दब गया। तो ये वाले हो गया बैक अगेंस्ट द वॉल का मतलब क्या हो गया कि मैं दब गया भैया, खत्म हो गया, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, तुम ही पीटो तुम ही मारो, अगर मेरे अंदर दम होगा तो मैं मतलब निकल सकता हूं, लेकिन बहुत डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस। बस सिंपल सी बात है, इसमें तो दिमाग लगा लो। क्योंकि you are always try, sorry you are always try to jump over the wall.
एक बात बताओ, आर से स्टार्ट हुआ तो हमें जीरेंट फॉर्म यूज करना पड़ेगा, ठीक है। यू अगर आर ना होता तो you always try to jump over the wall, तो यहाँ पे अगर मान लो ऐसा होता you always try to jump over the wall, बिल्कुल सही था, ठीक है। आर है, अब जब आर से स्टार्ट कर दिया तो आईएनजी फॉर्म आना ही आना है, तो ट्राइंग होगा, you are always trying to jump the wall, क्योंकि आर के साथ आपको पता है आर के साथ सिंपल प्रेजेंट टेंस हो सकता है, यानी कि I am good you are bad, या फिर अगर आर आया तो कॉन्टिन्यूअस में जाना पड़ेगा, कॉन्टिन्यूअस मतलब आईएनजी फॉर्म जीरेंट फॉर्म लगाते हैं, सिंपल सी बात है। A lover of books bibliophile, philosopher मतलब होता है, जो आपको वो क्या बोलते हैं फिलोसफी बताए, लाइब्रेरियन मतलब वो लाइब्रेरी का वो जो होता है, यार एक तो रोहित शर्मा हो जाता हूँ कभी कभी मैं, मतलब लाइब्रेरियन मतलब होता है पुस्तकालय का, या लाइब्रेरियन मतलब क्या होता है शुद्ध, लाइब्रेरियन की हिंदी क्या होती है, लाइब्रेरियन की पुस्तक का मतलब लाइब्रेरी का रखाव करना, हाँ? हिंदी नहीं पता, चलो। टीचर मतलब होता है वो जो पढ़ाता है, ठीक है। कहा गया अप्रोप्रिएट वर्ड बताना है। COVID nineteen structural weakness in health system world wide and negatively impacted in, Covid ने हमें क्या बताया, कंसील करा, लेड करा, हिट करा, नहीं, स्ट्रक्चरल वीकनेस यानी स्ट्रक्चरल वीकनेस के बारे में हमें क्या करेगा, बताएगा, रिवील करेगा, रिवील करेगा। अब ये बताओ कोविड आया होगा तो क्या करा होगा उसने, कोविड आया होगा तो क्या करा होगा उसने, हमें बताया होगा कि हमारी कमियां कहाँ कहाँ है। और कंसील मतलब क्या होता है, कंसील मतलब होता है किसी चीज को कवर कर देना, बरी कर देना। तो कंसील, कंसील तो रिवील का उल्टा हो गया ना, कंसील <coughs> ना के रिवील आएगा, right. Vikram is very stronger, very stronger नहीं होता, स्ट्रॉन्गर मतलब तुलनात्मक, वेरी स्ट्रॉन्गर नहीं, Vikram is stronger than I am, ठीक है, Vikram is stronger than me या Vikram is stronger than I am. अगर यहाँ पे देन है तो मतलब कि कंपैरेटिव डिग्री आएगी, तो कंपैरेटिव में वेरी तो कुछ होता नहीं, strong, stronger, strongest, Vikram, Vikram is the strongest, क्योंकि स्ट्रॉन्गेस्ट अगर सुपरलेटिव आती तो फिर उसका पहले आर्टिकल द आता, Vikram is the, Vikram sorry Vikram is the strongest person on the earth, the तब लगता। अब यहाँ पे तुलना करी गई स्ट्रॉन्गर यानी कि E R form, positive degree, superlative, comparative degree और सुपरलेटिव, यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री लगेगी, ई आर फॉर्म, तो वेरी नहीं आएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। I storm in a tea cup, ये देखो ये मान लो टी कप है, ये समझाने के लिए कर रहा हूँ, ऐसा कुछ मतलब सही नहीं है, मतलब आपको बस की समझ आ जाए ऐसा। ये ऐसे, ऐसे चाय थी, चाय में उबाल आ गई, चाय, चाय में उबाल आ गया, खुश हो गए, हम नाचने लगे, चाय में उबाल आई भाई, चाय पीने का मिलेगा, इससे इतनी बड़ी बात तो नहीं होगी। यानी आप चाय के उबाल देख के अब, अब तो भैया दुनिया पलट गई, दुनिया पलटने वाली चीज नहीं, बहुत मामूली सी चीज है, लेकिन आप एक्साइटमेंट दिखा रहे हो कि चाय में उबाल आ गई, बात करने वाली बात है नहीं, तो चाय में उबाल करने वाली, उबाल जो है वो बात करने वाली बात नहीं है, बहुत छो-, छोटा सा तुच्छ सा मुद्दा है, इसके ऊपर आप एक्साइटमेंट दिखा रहे हो। तो ऐसे याद रखो कि चाय के उबाल पे वो उछलने लगा, जबकि वो ट्रिवियल मुद्दा था, बस ऐसे याद रखो, कुछ भी दिक्कत नहीं। अब देखो ये मुझे बिल्कुल नहीं आता, लेकिन मैं करवाता हूँ, मतलब मैं रीडिंग से करता हूँ लिटरली, मुझे फील जो आता आता है वो कर देता हूँ, बट चलो ग्रामर से अगर आया होगा तो मैं कोशिश करूंगा बताने की। कहा Kasturi went to the garden looking for her mother, गई अपने माँ को देखने। Her dog Rex was waiting, waiting for, wait for मतलब किसी का इंतजार करना, तो यहाँ पे फॉर आएगा बिना कुछ देखे, तो मैंने फॉर मार्क कर दिया, ये मुझे आता था, ठीक है, waiting for.
Kasturi picked up a stick and threw it, डंडा उठाया फेंका। रेक्स क्या करेगा? And brought it back. Rex कैसे ब्रॉट इट बैक, यानी रेक्स डॉट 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 वो और स्टिक को वापस ले आया। क्या करेगा? जब हम फेंकेंगे किसी चीज को तो चेंज करेगा। अब देखो ब्रॉट इट बैक से हमें पता चला कि ब्रॉट इट बैक ले आया पास्ट में, तो हमें थ्रोज नहीं होगा, थ्रू नहीं होगा, चेजेस नहीं होगा, प्रेजेंट टेंस तो होगा नहीं, यानी कि वो क्या काम कर रहा है, चेज करता है, लेकिन चेजेस नहीं होगा, चेज्ड होगा। क्यों? क्योंकि पास्ट में रखना। ये भी समझ आ गया कि चेज्ड क्यों हुआ, ठीक है, उसने पीछा किया और उठा लाया। Kasturi ran house, ran about नहीं होता, रैन राउंड नहीं होता, ran in house, ran into the house मतलब कि घुस जाना भाग के, लेकिन रैन अराउंड द हाउस यानी कि घर के चारों तरफ दौड़ी, कस्तूरी दौड़ती रही, तो रैन अराउंड बिल्कुल समझ आ गया। रे, फिर से रेक्स ने चेज किया, बिल्कुल सही। Kasturi ran through the garden, through the garden मतलब गार्डन के बीच, घर देखो जो खुली चीजें होती है उसके थ्रू दौड़ते हैं, और जो जैसे किसी टनल, इनटू द टनल या इन द टनल होता है क्योंकि वो घिरी हुई है ना। Kasturi ran through the garden and Rex, जब आप दौड़ रहे हो तो आपको कोई फॉलो ही करेगा ना, लिसन तो होगा नहीं, केम तो होगा नहीं, ओबे तो होगा नहीं, यानी फॉलो करा मतलब आप किसी को अकम्पनी करो या फॉलो। रेक्स अकम्पनीड अगर होता तो भी सही होता, रेक्स, रेक्स जो कुत्ता है उसका वो फॉलो करता है उसको, तो ये भी समझ में आ गया, फॉलोड है। Mother yelled at both of them, mother चिल्लाई, she told them to stay off the ground. Stay, ये भाई कसम से ये मैंने जब पढ़ा था cgl मेंस के लिए तब stay out of the garden यानी कि दूर रहो तुम लोग गार्डन से, स्टे आउट ऑफ मतलब दूर रहो, तो ये फ्रेजल वर्ब है, ये मैंने stay out of the garden and play somewhere else, उससे गार्डन से बाहर निकलो और जाओ अलग खेलो। कस्तूरी ने माफी मांगी और वो बाइक राइड पर रेक्स के साथ बाइक पे चली गई, बस खत्म हो गया आपका पेपर। तो एक बात बताओ, इसमें पेपर में कुछ ऐसा था जो आपको नहीं आता था? आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, आपको प्रीवियस ईयर वोकैब रिवाइज करना है वगैरह वगैरह चीजें समझ में आ गई होंगी। एक घंटे का पेपर था, मैंने एक घंटे में करवाने की कोशिश करी, आई होप आपको समझने में आ गई होगी कैसे पेपर को एग्जाम अप्रोच क्या लगानी होती है, कैसे टाइम में करना होता है, कैसे समझना होता है, क्या क्या चीजें होती हैं, प्रीवियस ईयर वोकैब करना होता है, ग्रामर को कैसे पढ़ना होता है, रीडिंग का क्या फायदा होता है कि रैन अराउंड कि रैन इनटू, ये चीजें कब समझ में आएंगी जब आप रीडिंग करोगे, राइट। तो ये सब चीजें थी तो मुझे लगता था आपको बतानी चाहिए। तो ये ऐसे पेपर को खत्म करते हैं एक घंटे में और आप आराम से प्रैक्टिस करते रहो, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। एनएफ टाइम है रिवीजन एंड फॉलो, क्या क्या फॉलो करना है आपको। अगर मैथमेटिक्स के लिए चाहिए तो स्टार बैच की प्लेलिस्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसमें आप मैथमेटिक्स अभी भी टाइम है कि आप पूरा पूरा बैच देख सकते हो, इतना लिमिटेड टाइम है, इतना क्रिस्प और कितना बेस्ट मैंने पढ़ा है। दूसरा cgl 2024 का पेपर एटलीस्ट करके, ओ, chsl, सॉरी, ये chsl, chsl 2024, cpo 2024 और जो सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम होता है उसके एग्जाम, ये जो मैथ्स के पेपर है मैंने करवा रखे हैं, जाके आप देख लेना। chsl 2023, 2023 cgl ये सब करवा रखा है, अगर आप देखना चाहो तो वो भी देख सकते हो। बाकी ये तो एटलीस्ट करके जाना chsl 2024, cpo और पोस्ट, ठीक है, तो ये करके जाना है। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all. और बाकी जो भी बैच और प्लेलिस्ट दिख रहे हैं उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना, ठीक है। Telegram Channel पे सारी PDF भी मिल जाते हैं, Telegram Channel भी ज्वाइन कर ले। Bye, take care, love you all, all the very best for all. Vande Mataram.